झारखंड में आज शाम को पहले फेज की इलेक्शन कैंपेनिंग बंद हो जाएगी। उससे पहले झारखंड कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rajesh thakur से IndiaTV ने खास बातचीत की। राज्य में इंडी गठबंधन और कांग्रेस के चुनाव कैंपेन पर सवाल पूछे। rajesh thakur ने सारे सवालों के जवाब दिए। कांग्रेस नेता ने pm modi और बीजेपी को एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे के नारे पर जमकर घेरा। वहीं वंशवाद और महंगाई जैसे मुद्दों पर बीजेपी पर सवाल भी खड़े किए। रोहिंग्या घुसपैठ के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री का इस्तीफा भी मांगा।
हमारे साथ हैं पूर्व अध्यक्ष हैं झारखंड में कांग्रेस पार्टी के और कांग्रेस जेएमएम के साथ मिलकर के चुनाव लड़ रही है, वामदल इंडिया अलायंस तमाम चुनावी मैदान में है। क्या सर हेमंत सरकार दोबारा बन पाएगी यहाँ पर?
बिल्कुल, इसमें कहीं दो मत नहीं है। सरकार फिर से एक बार रिपीट कर रही है और जो हमने काम किया है उसका इनाम हम सबों को मिलने वाला है। जो भी लोग इधर उधर की बातें कुछ भी करें, कोई भी सर्वे हो, कोई भी नेता कुछ कहे, लेकिन सच्चाई ये है कि लोग एंडोर्स कर रहे हैं। हमने जो काम किया है, जो हमने माताओं बहनों को मैया सम्मान के माध्यम से सम्मान देने का काम किया, बुजुर्गों को सर्वजन पेंशन के नाम से, प्रत्येक लोगों को कोई न कोई, जो आदरणीय rahul gandhi जी कहते हैं कि पिछले लोकसभा चुनाव के समय में एक हम लोग ने कहा था कि बहत्तर हजार रुपया साल में देने की बात कही थी। अब आपको दिखाई दे रहा होगा हर परिवार में पाँच से छह हजार से लेकर आठ हजार रुपये तक जा रहा है, चाहे वो वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन के माध्यम से या सर्वजन पेंशन के माध्यम से या मैया सम्मान योजना के माध्यम से। और जो हमारी बच्चियां हैं उनको भी अलग से जो ज्योतिबा फूले के, के उससे हम लोग दे रहे हैं। तो हम समझते हैं इस सारी चीजों को देखते हुए जनता जो उम्मीद करती है और उसको हम लोगों ने पूरा किया है, तो निश्चित रूप से हमारे साथ होंगे और हम सरकार में रिपीट करेंगे।
लेकिन बीजेपी कहती है कि आदिवासियों के साथ बड़ा एक तरीके से धोखा किया इस सरकार ने। बीजेपी कह रही है कि दो हजार रुपए चूल्हा जलाने की कोई स्कीम थी वो देना था, बहत्तर हजार रुपए साल का प्रॉमिस किया था, पांच लाख नौकरियां जो है वो प्रॉमिस की गई थी और इसमें से कोई भी वायदा जो है जेएमएम कांग्रेस सरकार ने यहाँ पर पूरा नहीं किया। जनता को एक तरह से छलने का, ठगने का काम किया, ये आरोप है।
नहीं, देखिए, देखिए, प्रधानमंत्री जी ने सबके घर में चूल्हा तो भिजवा दिया और उसके बाद सिलेंडर का दाम ग्यारह सौ रुपया कर दिया। कैसे चूल्हा जलेगा? हमारा एक करोड़ छत्तीस लाख, एक, एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपया उन्होंने रोक के रखा हुआ है। हम जो देना चाहते हैं वो दे नहीं पाते हैं। और लगातार जो हमने काम किया, देखिए, बात कहने के लिए कोई कुछ भी कहता रहे, आदिवासियों को सम्मान देने का काम किसने किया? hemant soren ने किया, हमारी पार्टी ने किया। हमारी पार्टी ने इस कदर किया कि हमने हमेशा तमाम तरह की परिस्थितियां आई, जिस तरह से hemant soren जी को एक साजिश के तहत जेल भेजने का काम किया, वैसी परिस्थिति में भी हम खड़े रहे और एक आदिवासी को मुख्यमंत्री फिर से बनाया। ठीक है, भारतीय जनता पार्टी का काम है परिवार को तोड़ना, सरकारों को तोड़ना और लोगों में मतभेद पैदा करना, लोगों में नफरत फैलाना, वो ठीक है, वो अपने हिसाब से उन्होंने फिर चंपई सोरेन को अपने गोद में बिठा लिया। लेकिन हमने तो सम्मान देने का पूरा प्रयास किया और उस सम्मान को ये लोग बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं कि आदिवासी का इस राज्य में कैसे सम्मान हो। पहले रघुवर दास को सम्मान दिया, पाँच साल डबल इंजन की सरकार थी, आदिवासियों के साथ क्या क्या हुआ और यहाँ के लोगों के साथ वो कोई भूले नहीं भूल पा रहा है। और अगर सही था तो आपने रघुवर दास को क्यों ले जाकर के गवर्नर बना दिया? आप यहाँ नेतृत्व करने का मौका देते। आप तमाम जो जिस पर आरोप लगाते थे भ्रष्टाचार के चार चार हजार करोड़ के घोटाले का आरोप लगाते थे, उस मधु कोड़ा को आपने अपनी पार्टी में शामिल कराया, आपने चंपई सोरेन को अपनी पार्टी में शामिल कराया। आप भ्रष्टाचार और वंशवाद पे बड़ी बड़ी बात करते थे, वंशवाद का नया नया नमूना पेश किया, तो आप कर क्या रहे हैं वो उनको समझ में नहीं आ रहा है। आरोप लगाना सबसे आसान काम होता है, अपनी उपलब्धि बताना सबसे मुश्किल काम होता है। भारतीय जनता पार्टी अब तक अपनी उपलब्धियों पर कोई बातचीत, कोई चर्चा नहीं कर रही है। इसका मतलब है सिर्फ दूसरे को कोस करके अगर आपको कुछ फायदा मिलता हो तो आप कोसिए, उसके लिए पूरे देश भर से मुख्यमंत्री, केंद्रीय मंत्री और पता नहीं कौन कौन से आइटम बुला करके रखे हुए हैं। और किस तरह से नफरत फैलाया जा रहा है गृह मंत्री के द्वारा, वो किसी से छुपा नहीं है। किस तरह से घुसपैठियों की बात करते हैं और किस तरह से दामाद बताने का प्रयास करते हैं, तो बताना चाहिए ना कि मुख्तार अब्बास नकवी किसका दामाद है, शाहनवाज हुसैन किसका दामाद है, सिकंदर बख्त किसके दामाद थे। इन तमाम दामादों को तो पार्टी ने जमाई की बात करते हैं कि जमाई गांव है झारखंड में, ये जमाई गांव कहां पर है? भारतीय जनता पार्टी के गोद में बैठे हुए लोग।
लेकिन बीजेपी कहती है कि ये जो मुस्लिम है उनको मुस्लिम आबादी की नहीं, वो बांग्लादेशी घुसपैठियों की बात करते हैं। वो कहते हैं कि ये बांग्लादेशी घुसपैठिए हैं जिन्होंने जमाई टोले बना लिए हैं झारखंड में। संथाल जो आबादी है वो लगातार कम हो रही है।
नहीं नहीं, अपने जमाई
और जमा जेएमएम और कांग्रेस सरकार ये बात मानने को तैयार नहीं है कि घुसपैठ हो रही है और घुसपैठिए अपनी पैठ बना रहे हैं।
नहीं नहीं, देखिए, मानने के लिए तो हम तैयार हैं, इसलिए तो गृह मंत्री से इस्तीफा मांगते हैं कि घुसपैठ हुआ, सीमा सुरक्षा बल तुम्हारे अंडर में, बाकी सारी चीजें सीमा की सुरक्षा का जिम्मेदारी तुम्हारे पास है, और फिर आप जिम्मेदारी हम पे डालते हो। आप इस्तीफा दो ना, मैं तो कह रहा हूं कि घुसपैठ हो रही है, आप इस्तीफा दे दो, उसमें हमारा क्या रोल है, मुख्यमंत्री का क्या रोल हो सकता है, ये बताना चाहिए। जो हेमंता बिस्वा शर्मा बड़ी बड़ी बातें करते हैं, अपने राज्य में घुसपैठियों का क्या हाल है वो किसी को क्यों नहीं बताते? हमारे यहां बताने आ रहे हैं, वहां क्या हो रहा है वहां भी जाकर के समझने की जरूरत है। आसाम में घुसपैठ का मामला नहीं है क्या? और ये घुसपैठ क्या इस, इन पांच वर्षों में हुआ है? दस वर्षों से, ग्यारह वर्षों से भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में सरकार है, घुसपैठ हो रहा था तो प्रधानमंत्री और गृह मंत्री चुप क्यों बैठे रहे? दोनों आदमी को इस्तीफा देना चाहिए।
सिर्फ अडानी और अंबानी को साथ लेकर के चलेंगे और बांग्लादेशी की बात करेंगे, वो सब नहीं चलने वाला है। मैं समझता हूं कि उनको पूरी संजीदगी से कोई बात करनी चाहिए तो करनी चाहिए। आपने जो काम किया है वो आपको बताना चाहिए, उसमें कहाँ कोई मना कर रहा है। आप केंद्र से कितना पैसा दियो आप बताते हो, अच्छा लगता है। हम नहीं कर रहे हैं, आप बताओ, वो भी ठीक लगेगा। लेकिन अपना दोष मेरे सर पे मढ़ो। मुख्यमंत्री सीमा सुरक्षा के लिए जिम्मेदार नहीं, इतना तो बाबा साहब के अंबेडकर के का जो संविधान है उसमें सारी चीजें स्पष्ट है, सारे नियम कानून, फिर क्या क्यों इस तरह की बातें?
कितनी सीटों की उम्मीद है जेएमएम और कांग्रेस वाम दल इंडिया अलायंस, कितनी सीटों के साथ आप लोगों को उम्मीद है कि सरकार बने?
देखिए, ये तो भारतीय जनता पार्टी के लोग बेहतर बताएंगे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने पिछली बार कहा था पैंसठ पार, तो उनको आया पच्चीस। इस बार वो शायद इक्यावन की बात कर रहे हैं, तो अब उससे लगा लीजिए पंद्रह बीस सीटें आएंगी। अगर पंद्रह बीस सीटें आएंगी तो बाद बाकी बची सीटें हमारे पास होंगी या एक दो निर्दलीय भाइयों के पास होगी। तो इसमें कॉमन सेंस का इस्तेमाल करना है। हम नहीं समझते हैं कि हमें कुछ कहने की जरूरत है, जनता सब कुछ कह रही है और लोकतंत्र में जनता जनार्दन होती है। हम पैंसठ पार और चार सौ पार नारा देने वाले नेताओं में से नहीं है। हम जनता का सम्मान करते हैं, जनता निश्चित रूप से हमें सर माथे पर बिठाएगी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो Rajesh Thakur साहब हैं, साफ तौर पर कह रहे हैं कि सरकार जो है जेएमएम कांग्रेस यानी इंडिया अलायंस यहाँ पर बनाएगी और साथ ही इस्तीफा मांग रहे हैं गृह मंत्री का घुसपैठ के मसले पर।